आज हम बनाने वाले हैं बहुती फेमस और जट पर बनने वाली टेस्टी रेसिपी यह है रेट सौस पास्ता यहां बच्चों को तो बेहत पसंद है और बड़े भी उतना ही चाह से खाते हैं तो रेसिपी शुरू करने से पहले चैनल सबसाइब नहीं किया है तो जल्दी से अब करने वाले हैं 7-8 लस्टों के खलिया बारी कटी हुई एक मीडियम क्याप्सी कम बारी कटा हुआ एक मीडियम प्यास बारी कटा हुआ इसे हलके आतों से चला लेना है तो पूरा बटर जो है अच्छे से इसमें मेक्स हो जाना चाहिए तो अब हम डालेंगे पैपर यह यहां पर मैंने तीन से चार पेपर लिए है यह है वन टेबल स्पून मिक्स्ट हर्प आपको मार्केट में इजली अवेलेबल है अगला इंग्रेटेंट है एक छोड़ा चमच चिली पाउडर अब इन्हें हलके हातों से मिक्स कर लेना है हमें तब तक पकाना है जब तक प्या का जो है मीडियम टोमैटो प्यूरी डाला है तो इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं तो जब तक हमारा जो है कुक नहीं हो जाता है बिल्कुछ इस तरह से करीबन दो से तीन मिनिट करना है अब हम आड़ करेंगे केचप एक छोटे चमच चिली सॉस अब इन दोनों को आड़ करने से हमारे जो रेसिपी में है वो कलर बहुत ही बढ़िया निखर के आता है तो अगला इंग रिनिट है वो है सॉल्ट अब यहाँ पे मैंने 100 ग्राम पास्ता जो है अल्री जो है बॉयल करके और ड्रेन करके रखा हुआ है अब हम उसे आड़ कर लेंगे और हलके ह हातों से चला लेंगे एक से दो मिनित तक तो फ्रेंज तयार है हमारी करमा गरम रेट सॉस पास्ता ब्रेकफास्ट रेसिपी इजी है क्विक है इंस्टन है जल्दी बन जाती है ब्रेकफास्ट रेसिपी है टिफिन का बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है बच्चे बेहत करते हैं तो once in a while आप homemade जो है बिना पास्ता सॉस के आप बिल्कुल रेसिपी ड्राइ किजिए अपने comments जो है शेर करना ना भूलिएगा तो हो फिरन सब को मेरा वीडियो पसंद आया पसंद आया तो like, share, subscribe जरूर किजिएगा तो मिलते एगले वीडियो में ऐसे ही किसी quick, easy, healthy, tasty, unique रेसिपिक के साथ तब तक के लिए बाइए